सो, आज हम लोग बात करेंगे technical communication के unit 1 के बारे में। ओके, तो ये सारे क्वेश्चन हम लोग क्वांटम से उठाए हैं और हम लोग इसमें सारे क्वेश्चन कवर करेंगे और एकदम अच्छे से। ओके, सो आइए स्टार्ट करते हैं। सो, पहला हम लोग का क्वेश्चन है what is technical communication and its features. Okay, so पहले तो हम लोग जान लेते हैं कि technical communication क्या होता है। सो, जैसे कि आप लोग मान लीजिए किसी से बात कर, बातचीत करते हैं। ओके, सो जब उसमें हम टेक्निकली वर्ड यूज करते हैं अपने कम्युनिकेशन में किसी से बात करने के लिए, जैसे कि मान लीजिए आप किसी ऑफिस में हैं, कहीं ऑर्गेनाइजेशन में हैं या फिर कहीं बड़े किसी बहुत बड़े इंडस्ट्री में हैं, तो आपको वहाँ पे लोगों से टेक्निकली बात करना पड़ेगा। आप लोग समझ रहे होंगे। ओके, सो ये होता है आपका technical communication. सो आइए बढ़ते हैं आगे और जानते हैं क्या होता है। Technical communication is a form of communication in which delivery of factual information. So technical communication में जब हम किसी से बातचीत करते हैं, ओके, सो उसमें हम फैक्चुअल इंफॉर्मेशन को डिलीवर करते हैं, मतलब कि फैक्चुअल इंफॉर्मेशन का आदान प्रदान होता है हम लोगों के बीच में। ओके, आगे बढ़ते हैं। It helps people to find goal and reduce risk. देखिए यहाँ पे छूट गया है, ये हो जाएगा आपका रिड्यूस। ओके, ये हम ये लोगों में मदद करता है उनको गोल अचीव करने में और रिस्क कम करने में, ताकि उनके गोल अच्छे से पा सकें, मतलब जो वो चाहते हैं वो प्राप्त कर सके। ओके, आगे बढ़ते हैं। The language of technical communication is clear, accurate and familiar. So जो technical communication में हम लोग लैंग्वेज यूज करते हैं वो एकदम स्पष्ट होना चाहिए, एक्यूरेट होना चाहिए और फैमिलियर होना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए आप लोग किसी से बातचीत कर रहे हैं तो ऐसी भाषा में बात करना है ताकि अगला को भी समझ में आए और आपको भी समझ में आए, और एकदम स्पष्ट रूप से बात होनी चाहिए और क्लियर होनी चाहिए। Okay, businesses can use technical communication in various ways. So जैसे कि आप लोग जानते ही हैं, ऑर्गेनाइजेशन या फिर बड़े लेवल की इंडस्ट्री में यूज होता है technical communication. किस किस चीज़ के लिए? ताकि वहाँ पे प्रोडक्टिविटी ज़्यादा इंक्रीज हो, more productivity for training program. जैसे कि मान लीजिए अभी आपका समर ट्रेनिंग हो रहा होगा या फिर आप लोग कहीं कंपनी में ट्रेनिंग के लिए जाते हैं तो वहाँ पे भी टेक्निकल वर्ड यूज होता है। सो वहाँ पे भी technical communication होता है। ओके, फॉर मेडिकल इंस्ट्रक्शन या फिर मेडिकल इंस्ट्रक्शन में भी technical communication यूज होता है। अब आइए इसके कुछ फीचर्स के बारे में जान लेते हैं कि इसके फीचर्स क्या हैं।
Technical communication, यहाँ पे मैं tc मतलब technical communication, okay. TC has specialized content, it not only communicate about special topic but about any space any technical topic. So technical communication एक स्पेशलाइज्ड कंटेंट है, ओके। इसमें ना कि हम किसी स्पेशल टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं, हम इसमें किसी भी टेक्निकल टॉपिक के बारे में बात करते हैं। ये हो गया इसका पहला फीचर। सेकंड देखते हैं, technical communication is the delivery of technical information. So इसी से पता चलता है कि technical communication है तो इसमें टेक्निकल इंफॉर्मेशन भी डिलीवर होगा। तो ये हो गया आपका टेक्निकल इंफॉर्मेशन के फीचर, ओके। आगे बढ़ते हैं। गाइस, यहाँ पे आपको डायग्राम मैं बना के दिखा दिया हूँ, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। So next point, technical communication has a specific purpose. So technical communication का एक अपना उद्देश्य होता है जिसमें हम लोगों से टेक्निकली वर्ड में बातचीत करने के लिए यूज करते हैं, okay. It deliver knowledge in oral and written form. So जब हम किसी से बात करते हैं तो जाहिर सी बात है या तो हम बोल के बात करते हैं तो आपका ओरल हो गया, या फिर रिटन फॉर्म में, या फिर हम लिख के बात लिख के देते हैं ताकि वो अगला समझ सके। तो ये हो गया फीचर्स, ओके। और ये इसका डायग्राम हो गया, ये हो गया इसका technical communication. तो इसमें कैसे यूज होता है, ओरल, ये हो गया आपका टेक्नोलॉजिकल, विजुअल मतलब कि स्क्रीन से, और ये हो गया एथिकल। एथिकल मीन्स होता है आपका नैतिक, ओके। सो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। और गाइस इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ओके। सो आगे बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन हम लोग का, differentiate between technical writing and general writing. और ये देखिए आपका AKTU 2014, 15, 18 और 22 तक आया, ओके। सो हम लोग जानेंगे कि टेक्निकल राइटिंग और जनरल राइटिंग में डिफरेंस क्या है। So the audience in technical writing is specific, okay. मतलब जो टेक्निकल राइटिंग में जो ऑडियंस होते हैं, ऑडियंस मतलब जो लोग होते हैं वो एक स्पेसिफिक लोग होते हैं, ओके। और जनरल राइटिंग में देख लेते हैं, the audience in general writing is general, मतलब कि जनरल राइटिंग में जो लोग होते हैं वो सामान्य होते हैं, मतलब जनरल लोग, मतलब कोई भी लोग होते हैं वो जनरल में आएंगे, okay. The purpose of technical writing is to inform, to instruct. तो टेक्निकल राइटिंग का पर्पज क्या है, लोगों को इंफॉर्मेशन प्रदान करना, किसी को इंस्ट्रक्शन देना, कमांड देना, ये हो गया आपका टेक्निकल राइटिंग, ओके। जनरल राइटिंग में देख लेते हैं, the purpose of general writing is to entertain and educate. तो वही हो गया, मतलब कि जनरल राइटिंग में हम किसी को इंटरटेन करते हैं या फिर एजुकेशन में योगदान देता है, या फिर मान लीजिए सिनेमा हॉल हो गया, कॉमेडी हो गया, उसमें इसका यूज होता है। टेक्निकल राइटिंग में देख लेते हैं, style of technical writing is formal.
तो टेक्निकल राइटिंग में जो हम स्टाइल होता है लिखने का या लिखने का या बोलने का फॉर्मल होता है, ओके। और जनरल राइटिंग में style of general writing is informal, इसमें हम लोग इनफॉर्मल स्टाइल यूज करते हैं, ओके। आगे बढ़ते हैं, इट इज़ साइंटिफिक। तो टेक्निकल राइटिंग में हमेशा साइंटिफिक वर्ड यूज करते हैं, ओके। जनरल राइटिंग में देख लेते हैं, it is generic. So general writing हम लोग का जेनरिक होता है, मतलब सामान्य, ओके। टेक्निकल राइटिंग देख लेते हैं, its scope is limited. So technical writing का स्कोप लिमिटेड है, तो आपको पता ही हो क्योंकि इसको हम बस ऑर्गेनाइजेशन या फिर किसी बड़े इंडस्ट्री लेवल पे यूज़ करते हैं। और जनरल राइटिंग का स्कोप बहुत मतलब ज़्यादा है, मतलब इसको हम कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, ओके। तो ये नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम। सो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है difference between general communication and technical communication. वो हम लोग क्या हो गया था जनरल राइटिंग और टेक्निकल राइटिंग, और यहाँ पे हम पढ़ेंगे general communication and technical communication क्या होता है। ये भी आपका क्वेश्चन 2015, 16, 17 में आया है, तो आइए जानते हैं क्या होता है। Technical communication, okay, it contain some technical information. So वही बात हो गई, technical communication हो रहा है तो इसमें जाहिर सी बात है कि टेक्निकल इंफॉर्मेशन यूज होगा। जनरल कम्युनिकेशन, ये C O double M communication, okay, it contains some general information, मतलब कि अब जनरल कम्युनिकेशन है तो इसमें कुछ जनरल इंफॉर्मेशन भी यूज हो रहे होंगे, okay. Next, the information is formal and pre defined. So ये सेम आपका राइटिंग की तरह है, इसमें जो इंफॉर्मेशन होगा वो फॉर्मल होगा और वो पहले से डिफाइंड होगा कि हमें क्या बोलना है, क्या लिखना है या फिर अगले को क्या बताना है, ओके। और जनरल कम्युनिकेशन में देख लेते हैं, the information is informal in style, और इसमें जो इन्फॉर्म करने का जो तरीका होगा वो इनफॉर्मल होगा स्टाइल में, ओके। आगे बढ़ते हैं, it is mostly formal. So ये भी आप पॉइंट याद कर सकते हैं, इसमें मोस्टली फॉर्मल यूज होता है, इसमें इनफॉर्मल यूज होता है। It follow set of pattern, तो जो technical communication का जो पैटर्न होता है वो एकदम सेट होता है, मतलब कि आप कोई भी वर्ड मीनिंग उसके वोकैब्स के हिसाब से आप बात करेंगे, okay. It does not follow a set of pattern, मतलब इसमें कोई भी पैटर्न सेट नहीं है, आप कैसे भी लोगों से बात कर सकते हैं, बस आपको समझाना अच्छे से आना चाहिए कि आप क्या बताना चाह रहे हैं और अगले को समझ में आना चाहिए, okay. It is always for specific audience, वही सेम हो गया, ये कुछ ही लोगों के लिए, स्पेसिफिक ऑडियंस के लिए, और ये स्पेसिफिक ऑडियंस के लिए नहीं है, ओके। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है Different level of communication. So ये क्वेश्चन आप ध्यान से देख लीजिएगा, डिफरेंट लेवल ऑफ कम्युनिकेशन क्या होता है। ओके, सो पहला इसमें है extra personal communication. Okay, so extra personal communication क्या होता है? The extra personal communication is a communication between human beings and non human beings. So एक ऐसा कम्युनिकेशन मतलब ऐसी बातचीत जो कि इंसान और जानवरों के बीच में होती है, ये होता है आपका एक्स्ट्रा पर्सनल कम्युनिकेशन। सो आइए जानते हैं क्या होता है। example में इसकी कुछ आपको दे देता हूँ। ओके, जैसे कि मान लीजिए आपके पास कोई पालतू जानवर है। ओके, सो बताता हूँ। ओके, कम्युनिकेशन बिटवीन डॉग्स या फिर मंकी या पैरट या उसकी मास्टर से हुए। जैसे कि मान लीजिए आपके पास एक पालतू कुत्ता है, सो जैसे ही आप घर पे जाते होंगे तो वो पूंछ हिला कर आपको वेलकम करता होगा। ओके, या फिर मान लीजिए आपका तोता है तो वो आपको जानता होगा या आपसे बात करता होगा अपने लैंग्वेज में, मतलब जो भी लैंग्वेज हो आपका। सो ये हो गया एक्स्ट्रा पर्सनल कम्युनिकेशन, एक ऐसा कम्युनिकेशन जिसमें इंसान और जानवरों के बीच में बातचीत होती हो किसी साइन के माध्यम से या फिर लैंग्वेज के माध्यम से। ओके, नेक्स्ट आपका है इंट्रा पर्सनल कम्युनिकेशन। ओके, सो आइए जानते हैं ये क्या होता है। Intra personal communication is a communication between the body of individual और आवर सेल्फ। तो इंट्रा पर्सनल कम्युनिकेशन एक ऐसा कम्युनिकेशन है जिसमें इंसान खुद से मतलब बात करता है, मतलब खुद से खुद के बारे में सोचता है या फिर महसूस करता है, और उसके कारण वो सेल्फ मोटिवेट होता है, सेल्फ डिटर्मिनेशन होता है at this level. Okay, so वो खुद से मोटिवेट होता है, दृढ़ निश्चय रहता है ताकि वो अपने गोल के गोल के पीछे रहे और उसे पूरा करे। तो ये हो गया आपका इंट्रा पर्सनल कम्युनिकेशन। कैसा कम्युनिकेशन जिसमें हम खुद से खुद के बारे में सोचते हैं। ओके, नेक्स्ट है आपका interpersonal communication. So in this communication sharing of information among people. So interpersonal communication में हम लोगों से बातचीत करते हैं और उसमें इंफॉर्मेशन को शेयर करते हैं, मतलब कि जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है या फिर जिस जो हमको बातचीत करना है, तो ये आपका इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में आ जाएगा। It receives direct and immediate feedback. इसका फ़ायदा ये है कि जब हम सामने से किसी से बात करेंगे तो हम तुरंत फीडबैक ले सकते हैं कि हमारे बात करने से रिस्पॉन्स क्या है, हमारा फ़ायदा क्या है। ओके, इसका example देख लेते हैं, interaction with sales executive. So मान लीजिए इंट्रैक्ट आप कोई सेल्स एग्जीक्यूटिव है, सो उसको कैसे अपनी बातों से उसको इंटरेक्ट करें। ओके, इसके बाद आता है आपका ऑर्गेनाइजेशनल कम्युनिकेशन। सो आइए जानते हैं क्या होता है। It takes place within organization at different level. So organizational communication एक ऐसा कम्युनिकेशन है जहाँ जो सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन, जैसे कि मान लीजिए किसी आप कंपनी में काम करते हैं तो वहाँ कुछ रियल रूल होंगे और कुछ कानून होंगे जिसके दायरे में आपको रह के बात करना पड़ेगा। जैसे कि मान लीजिए आपका बॉस है तो उससे आप किसी अलग तरीके से बात करेंगे, या फिर आपका जो कलीग है उससे आप अलग तरीके से बात करेंगे। सो, ऐसे कम्युनिकेशन को ऑर्गेनाइजेशनल कम्युनिकेशन कहते हैं। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका मास कम्युनिकेशन। ओके, सो आइए जानते हैं मास कम्युनिकेशन क्या होता है। This type of communication from television, news, books, internet, social site. So mass communication ये होता है जैसे कि मान लीजिए आपको कोई न्यूज़ है और बड़े पैमाने पे लोगों के बीच में उसको मतलब ट्रांसफ़र करना है। सो आप क्या करेंगे, आप या तो टेलीविज़न पे ब्रॉडकास्ट करेंगे या फिर न्यूज़ के सहारे उसको जानेंगे, या फिर बुक्स हो गया, इंटरनेट हो गया, सोशल साइट्स हो गए जैसे कि इंस्टाग्राम, फेसबुक, ये सब आप चलाते ही होंगे। सो गाइस कमेंट में बताएं कि कौन कौन इंस्टाग्राम यूज़ करता है। ओके, सो एक ऐसा कम्युनिकेशन का माध्यम जिससे हम ज़्यादा large number of people as audience के बीच में हम शेयर कर सकें। Okay, because message for large audience. Okay, so जैसे कि लार्ज बहुत ज़्यादा लोगों के बीच में कोई इन्फॉर्मेशन हमको सेंड करना है, सो इसके लिए हम मास कम्युनिकेशन का यूज़ करते हैं। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है बैरियर्स ऑफ कम्युनिकेशन, मतलब कि कहाँ कहाँ हमें बाधाएं आती हैं वार्तालाप या फिर मान लीजिए कम्युनिकेशन के दौरान। ओके, सो पहला हो गया आपका इंट्रा पर्सनल कम्युनिकेशन। तो नाम आपको याद रखना है, सेम पिछले की तरह, बस इसमें बैरियर हो गया कि बाधाएं क्या क्या आती हैं। सो फर्स्ट पॉइंट है this barriers arising within individual. So जैसे कि इंट्रापर्सनल में हम खुद से बातचीत करते हैं तो इसमें प्रॉब्लम भी जो होगी वो हमें खुद से ही सॉल्व करनी होगी या फिर खुद से ही मतलब प्रॉब्लम अराइज होते हैं। So next point, it depending upon way we think, मतलब कि ये हमारे सोच पर निर्भर करता है कि हम कैसे किसी भी किसी भी चीज़ के बारे में सोचते हैं या फिर कैसे हम डिसीजन लेते हैं। ये डिपेंड करता है हमारे बैकग्राउंड पे या फिर हमारे रॉन्ग एजम्पशन पे या फिर हमारा सोचने का लेवल कितना है या फिर हमारे लर्निंग स्किल पे। सो ये हो गया आपका बाधाएं जो कि इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन में आती हैं। ओके, नेक्स्ट हो गया आपका इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। जैसे कि हम किसी और से कम्युनिकेशन करते हैं वो हो गया आपका इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। इसमें बाधाएं क्या क्या आती हैं? It arise due to improper exchange of words between two people. इसमें ये होता है कि जब हम किसी से बात करते हैं तो इसमें हम इम्प्रॉपर वर्ड्स का यूज़ करते हैं, जैसे कि हम अगले को कन्विंस नहीं कर पाते हैं कि हम कहना क्या चाहते हैं, और जिसकी वजह से हमारा कम्युनिकेशन ख़राब हो जाता है। ओके, सो ये इसकी बैरियर हो गया इंटरपर्सनल के। Next point, limited vocab, cultural difference, poor listening skill and noise. जैसे कि मान लीजिए हमारे पास जब हमको किसी दूसरे पर्सन से बात करनी है तो हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा वोकेबलरी वर्ड होने चाहिए जिस जो हम लोगों से बात करें तो उसमें यूज़ कर सकते हैं, उसकी कमी के कारण होता है। या फिर मान लीजिए हम अलग अलग कल्चर से बिलोंग करते हैं, जैसे कोई कोई मान लीजिए उत्तर प्रदेश से हो गया, कोई बिहार से हो गया, तो सबके अलग अलग लैंग्वेज होंगे, सबके अलग अलग कल्चर होंगे। और नेक्स्ट है इसमें पुअर लिसनिंग स्किल, जैसे हम ध्यान से नहीं सुन सुनेंगे तो हमें याद कहाँ से होगा। सो गाइज आप भी ध्यान से सुनिएगा, ओके, या फिर बहुत ज़्यादा नॉइज़ के कारण। नेक्स्ट हमारा बैरियर आता है ऑर्गेनाइजेशनल पे, ओके, ऑर्गेनाइजेशनल कम्युनिकेशन है। तो ऑर्गेनाइजेशनल कम्युनिकेशन होता है जिसमें ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो बातचीत होती हो, सो इसमें बाधाएं क्या क्या आती है? It exist in entire organisation. So ये ऐसा नहीं है कि बस एक दो लोगों के बीच में होता है, ये पूरे ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पे इसमें दिक्कत आती है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट हो गया hierarchy structure restricts the flow. So इसमें जो अब ऑर्गेनाइजेशन है तो उसमें हायरार्की तो बनेगा ही बनेगा, जैसे कि मान लीजिए बॉस हो गया, बॉस के नीचे मैनेजर्स हो गए हैं, उसके नीचे एम्प्लॉयज़ हो गए, तो इसमें बातचीत करने में रिस्ट्रिक्शन होती है। ये आपकी या फिर आपको ऐसा लगेगा कि ये हमारे जॉब को अफेक्ट करेगा या फिर जो भी हो, तो इसीलिए इसमें रिस्ट्रिक्शन है। Okay, it disturb the communication, और इसकी वजह से हमारा पूरा कम्युनिकेशन डिस्टर्ब हो जाता है। अगर मान लीजिए हमने बॉस से कुछ तुम तड़ाक में बात कर ली या फिर कुछ, तो इससे आपके जॉब को ख़तरा हो जाएगा। ओके, फियर ऑफ सुपीरियर, वही आपके सुपीरियर का डर होगा, निगेटिव एटीट्यूड आएगा, और वर्क की ओवरलोड होने के कारण ये होता है बैरियर्स इन ऑर्गेनाइजेशनल कम्युनिकेशन। मान लीजिए वर्क का लोड होगा तो आप बॉस से कुछ कह नहीं पाएंगे, या फिर अपने जो आपसे सीनियर होगा उससे आप नहीं बताएंगे कि दिक्कत कहाँ आ रही है, जिसकी वजह से कंपनी का ग्रोथ भी कम हो जाएगा इसकी वजह से। ओके, तो ये सब बाधाएँ आपकी आती हैं ऑर्गेनाइजेशनल कम्युनिकेशन में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है डायमेंशन और फ्लो ऑफ कम्युनिकेशन। ये हमारा क्वेश्चन बहुत बार आता है AKTU एग्ज़ाम में, सो ध्यान रखिएगा आप लोग।
सो फर्स्ट है आपका upward communication. So upward communication क्या होता है? ये आपका डायमेंशन या फ्लो है कम्युनिकेशन का। आइए जानते हैं क्या होता है। Communication from subordinate to superiors, एक ऐसा कम्युनिकेशन का माध्यम जिसमें नीचे से नीचे के पदे पदों के लोगों से ऊपर के पदों के लोगों से मतलब कम्युनिकेशन हो, मतलब वार्तालाप हो। जैसे कि सबॉर्डिनेट टू सुपीरियर हो गया, जैसे कि मान लीजिए कि कोई सबॉर्डिनेट है वो अपने सुपीरियर से बात करता है, या फिर एम्प्लॉय टू मैनेजर हो गया, मतलब नीचे से ऊपर जाता है हायरार्की में, ओके। या फिर वर्कर से डिसीजन मेकर हो गया। Transfer of information request from low post to high, जैसे कि इसमें इंफॉर्मेशन का ट्रांसफ़र होता है। मान लीजिए आपके पास कोई इंफॉर्मेशन है, सो आप, आप मान लीजिए आप एम्प्लॉय हैं तो आप एम्प्लॉय के आपसे जो सुपीरियर होगा उसके पास भेजेंगे, तो इसमें इंफॉर्मेशन का ट्रांसफ़र होता है। Request from low post to high post, मतलब कि अब मान लीजिए आप लो पोस्ट हैं तो आप अपने सुपीरियर से रिक्वेस्ट ही तो करेंगे, जिसकी वजह से इसमें इम्प्रूव होता है रिलेशनशिप में। सो अगर आप लोगों के बीच अच्छे से बातचीत रहेगी, कम्युनिकेशन स्किल अच्छे रहेंगे और रिलेशनशिप भी अच्छे रहेंगे, तो ये इम्प्रूव करेगा रिलेशनशिप को, ओके। सो अपवर्ड कम्युनिकेशन में होता है नीचे से ऊपर तक, ऊपर पदों पे मतलब बातचीत, फ्रॉम एम्प्लॉय टू मैनेजर या फिर subordinate to superior, low to high, okay. ये आप लोग याद रखिएगा, अपवर्ड में लो टू हाई मतलब कि लो कोऑर्डिनेट से हाई कोऑर्डिनेट। नेक्स्ट हो गया आपका डाउनवर्ड कम्युनिकेशन। तो डाउनवर्ड कम्युनिकेशन में क्या होता है, लो टू हाई, नहीं इसमें हाई टू लो होता है, okay. Communication from high level to low level. So downward communication में जो कम्युनिकेशन का होता है प्रक्रिया, वो हाई लेवल से लो लेवल होता है, जैसे कि मैनेजर से वर्कर के बीच में, okay. It involves instruction, advice, request. So मान लीजिए अब आपका बॉस है तो वो आपको रिक्वेस्ट तो आपसे करेगा नहीं, वो जो आपको इंस्ट्रक्शन देगा। तो ये होता है आपका, यही होता है डाउनवर्ड कम्युनिकेशन के बारे में, जिस जिसमें बॉस आपको ऑर्डर देता हो या फिर इंस्ट्रक्शन देता हो, एडवाइस देता हो, आपको जागरूक करता हो। मेन फंक्शन प्रोवाइड इंफॉर्मेशन, इसका मेन फंक्शन डाउनवर्ड कम्युनिकेशन के ये है, इसमें इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करता है, ओके। सो ये हो गया आपका डाउनवर्ड कम्युनिकेशन, जिसमें हाई लेवल से लो लेवल के बीच में बात होता है, okay. Next point, ये हो गया आपका हॉरिजॉन्टल और लेटरल और पीयर कम्युनिकेशन। ये आप लोग ध्यान रखिएगा, ये किसी भी नेम से आ सकता है या फिर इसमें दो नंबर में भी क्वेश्चन आते हैं। ओके, सो हॉरिजॉन्टल या फिर लेटरल हो गया आपका, मान लीजिए people working at the same level, मतलब कि इसमें जो कम्युनिकेशन होता है वो सेम लेवल के पोस्ट के बीच में होता है। जैसे कि मान लीजिए आप, आप मान लीजिए आप क्लाइंट हैं और दूसरे डिपार्टमेंट कोई में कोई और क्लाइंट है, तो उसके बीच में जो कम्युनिकेशन होगा वो हॉरिजॉन्टल या लेटरल या फिर peer, peer to peer communication होता है। मतलब कि आपके बराबरी के बीच में जो कम्युनिकेशन होता है वो communication from manager to manager, मान लीजिए सेल्स एग्जीक्यूटिव या फिर दूसरे में मान लीजिए आपका इनकम, इनकम एग्जीक्यूटिव मैनेजर के बीच में जो बात होता है, ये हो गया आपका हॉरिजॉन्टल, मतलब कि बराबर के पदों के बीच में। या फिर किसी कंपनी में मान लीजिए वर्कर टू वर्कर, डिपार्टमेंट अलग अलग हो, director to director, it's develop team work. So इसमें टीम वर्क डेवलप होते हैं और रिलेशंस भी बिल्ड होते हैं, स्ट्रांग होते हैं। ओके, जिसकी वजह से ग्रुप प्रमोट होते हैं। लास्ट है आपका डायगोनल और cross wise communication. It flows in all direction. So इसमें ऐसा है कि आप नीचे से ऊपर पदों पर भी बात कर सकते हैं। मान लीजिए जैसे कि किसी कंपनी का, किसी कंपनी का वर्कर हो गया तो वो मैनेजर से भी डायरेक्ट बात कर सकता है। ये हो गया आपका डायगोनल या cross wise communication. It response market need demand. इसका हम लोग इसका इस्तेमाल क्यों होता है? ताकि मार्केट में डिमांड बहुत ज़्यादा है और अगर बातचीत नहीं होगी तो इससे उसके बारे में पता नहीं चलेगा कि कमी कहाँ आ रही है। ओके, सो इसकी वजह से किसी कंपनी में वर्कर डायरेक्ट अपने बॉस या फिर मैनेजर से भी बात कर सकता है। ये होता है आपका diagonal communication. People not follow rules और नॉर्म्स। सो इसमें रूल्स तो होते हैं लेकिन इसमें उतने रूल्स फॉलो नहीं होते। ओके, तो ये होता है आपका डायगोनल कम्युनिकेशन। नेक्स्ट हो गया आपका language as a tool of communication. ये भी क्वेश्चन बहुत बार आए हैं गाइस। इसमें जितने भी मैंने क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं ये हर बार एग्जाम में आते रहते हैं। Okay, effective communication is possible with the help of language. So आप जानते ही हैं, मान लीजिए लैंग्वेज को हम टूल की तरह इस्तेमाल कब कर सकते हैं। इसमें इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन जो होता है, मान लीजिए आपको किसी से अच्छे से बातचीत करनी है तो इसमें लैंग्वेज का तो सहारा लेना ही पड़ेगा। ऐसा तो बात है नहीं कि आप किसी हैंड साइन या फिर आँखों ही आँखों में इशारा हो गया, ऐसे तो आप बात कर नहीं सकते हैं। तो इसमें लैंग्वेज की बहुत खास ज़रूरत पड़ती है okay basic knowledge also help in write and read so इसमें आपके पास बेसिक नॉलेज तो होना ही चाहिए ताकि आप लिख सके या फिर पढ़ सके। और आप मान लीजिए किसी को कुछ समझाना है तो आप कुछ उसको लिख के दिखा सके या फिर पढ़ सके। It is combination of words so इसमें हम वर्ड्स के कॉम्बिनेशन को यूज़ करते हैं लैंग्वेज बनाने के लिए okay language is medium to convey message so language नहीं रहेगा तो आप किसी को कुछ बता नहीं पाएंगे या फिर आप किसी को कोई मैसेज नहीं दे पाएंगे। सो लैंग्वेज इसमें मीडियम एक माध्यम है जिसकी वजह से हम किसी को मैसेज कर सकते हैं okay everyone speaks from childhood so easy to convey message so आप लोग जानते ही हैं कि हम लोग बचपन से एक दो साल के बाद से तो बोलने ही लगते हैं। सो, इसमें आसानी से हम लोग किसी से भी बातचीत कर सकते हैं और जो भी हम लोग को किसी को बताना है वो हम लोग बता सकते हैं ओके नेक्स्ट पॉइंट है it it develops by body language और लैंग्वेज जो हमारा होता है ये नहीं कि बस बोलने से ही लैंग्वेज होता है। हम लोग के बॉडी गेस्चर हो गया, पोस्चर हो गया, बॉडी लैंग्वेज हो गए, हैंड साइन हो गए, ये भी एक लैंग्वेज की तरह ही यूज होते हैं ओके नेक्स्ट स्पेस लैंग्वेज हो गया, टाइम हो गया, सिंबल हो गए। अब इसकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं, इसकी क्या विशेषताएं होती हैं okay language is artificial so language तो ऐसा तो है नहीं कि ये ऊपर से बन के आया हो, लैंग्वेज का निर्माण हमने खुद किया है। सो लैंग्वेज क्या होता है? आर्टिफिशियल होता है okay second language is restricted when we translate, एक second, when we translate some words missing okay language restricted okay जैसे कि मान लीजिए अगर आप यूज कर रहे हैं ट्रांसलेशन का, तो ऐसा नहीं है कि आप एकदम एक्यूरेट उसमें वर्ड्स का यूज करते हैं, कुछ ना कुछ तो आपसे भूल ही जाता है। सो लैंग्वेज रिस्ट्रिक्टेड होता है okay language is abstract, it represent general ideas of things. So language abstract होता है, ये जनरल आइडियाज़ को रिप्रेजेंट करता है। जैसे कि मान लीजिए आपके पास कोई भी आइडिया हो तो आप उसको ईजिली किसी से कन्वे कर सकते हैं okay language is creative so language मान लीजिए क्रिएशन ही है, आप इसको क्रिएट किए हैं, सो लैंग्वेज क्रिएटिव होता है। लैंग्वेज इज रिडंडेंट और रिपीटेशन, सो लैंग्वेज रिपीट भी होता है ओके मतलब कि आप दोहरा सकते हैं। सो इसको याद करने की, जैसे कि आर्टिफिशियल हो गया, रिस्ट्रिक्टेड, एब्स्ट्रैक्ट, क्रिएटिव या रिपीटिशन। सो इसको याद करने के लिए एक यहाँ पे शॉर्टकट मैंने बनाया है, बढ़िया है, थोड़ा आप भी देख लीजिएगा।
A R Rahman AC में गाने रिपीट कर रहा, क्या है इसका, मान लीजिए आर्टिफिशियल तो हो गया ए आर, ए आर हो गया रिस्ट्रिक्टेड, तो ए आर हो गया ये रहमान ए सी एब्स्ट्रैक्ट हो गया creative. A R Rahman A C में गाने रिपीट कर रहा, तो रिपीट हो गया आपका रिपीटेशन, ओके कर रहा, तो आप इसको ये याद कर सकते हैं। तो ये language as a tool of communication की कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ये भी एग्जाम में बहुत आते हैं, इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कंप्रीहेंशन स्किल्स। कंप्रीहेंशन स्किल्स को हम कैसे इम्प्रूव कर सके। Okay, read a variety of materials. So मान लीजिए आपको एग्ज़ाम की तैयारी करनी है, सो आप अलग अलग जगह से उठा के पढ़ें, मान लीजिए किताब से पढ़ें या फिर इंटरनेट हो गया, तो बहुत जगह जगह से पढ़ने से आपके पास किसी भी टॉपिक के बारे में बहुत ज़्यादा मटेरियल हो जाता है, तो आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं और याद कर सकते हैं। Okay, read a variety of materials. Next है do not limit to text book, मतलब कि ये हो गया कि आप किताबी कीड़ा ना बने। सो आप ये तो पहले भी सुने होंगे, तो आपको अलग अलग जगह से पढ़ना है ताकि आपके पास बेटर नॉलेज हो, ओके, जिससे आपकी कंप्रीहेंशन स्किल्स इंप्रूव हो सके। नेक्स्ट है read fairly long portion. So आपको लॉन्ग पोर्शन में स्टडी करना है और अच्छे से उसको रीड करना है ताकि आपके दिमाग में ज़्यादा से ज़्यादा बात उससे फीड हो सके उसके रिलेटेड। सर्कल अननोन वर्ड्स, जैसे कि मान लीजिए आप कोई टॉपिक पढ़ रहे हैं, उसमें कुछ वर्ड्स आपको बहुत मतलब डिफरेंट लग रहे हैं या फिर उसके मीनिंग आपको नहीं पता हो, तो उसको आप सर्कल कर लीजिए और बाद में उसको ट्रांसलेट कर सकते हैं with the help of Google, okay, ताकि आप उसके बारे में जान सके और आपको याद रहे। आफ्टर रीडिंग रिकॉल, सो आप तो ये जानते ही होंगे कि हम लोग एक बार पढ़ लेते हैं उसके बाद उसको दोबारा नहीं पढ़ते हैं, तो ये आपको गलती नहीं करनी है, आप दोबारा उसमें पढ़ना है। Okay, next answer question after reading. So आप मान लीजिए कोई टॉपिक पढ़ ले रहे हैं, उसके बाद उसको खुद से मन में दोहरा के उसका आंसर करिए कि आप उसका आंसर बता पा रहे हैं या नहीं। इसकी वजह से आप कंप्रीहेंशन स्किल्स अपनी इम्प्रूव कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस। सो ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस क्या होता है। सो आइए देखते हैं। सिंपल सेंटेंसेस, सिंपल सेंटेंसेस वो, वो होते हैं जो सिंगल क्लॉज से मिलके बने होते हैं और जिसमें सब्जेक्ट होता है और वर्ब होता है। जैसे कि हो गया Aditya, Aditya went to school, okay.
तो ये हो गया आपका simple sentence, Aditya went to school, जिसमें हम लोग वन सब्जेक्ट और वन वर्ब का यूज करते हैं। ओके, नेक्स्ट होता है आपका कंपाउंड सेंटेंसेस, जिसमें टू इंडिपेंडेंट क्लॉज ज्वाइन करके जो सेंटेंस बनता है उसको हम बोलते हैं कंपाउंड सेंटेंसेस। जैसे कि Aditya went to school but her sister went to mall. So ये आपका दो क्लॉज को ज्वाइन करके एक सेंटेंस बनता है। तो आदित्य स्कूल जाता है बट उसकी सिस्टर मॉल जाती है। ये हो गया आपका। थर्ड है आपका complete sentence that consist of subject verb and express complete thought. So जो कंप्लीट सेंटेंस होता है वो सब्जेक्ट वर्ब से मिलकर बना होता है और वो किसी थॉट को कम्प्लीटली एक्सप्रेस करता है। जैसे कि Aditya walked along beaches of Miami. तो आदित्य भैया हो गए, ये बीच पे जाते हैं मियामी में, या फिर आप गोवा भी कह सकते हैं हो गए। ये आ गया आपका कंप्लीट सेंटेंसेस। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है रिक्विजिट्स ऑफ सेंटेंस कंस्ट्रक्शन। ये भी आपके क्वेश्चन बहुत बार आते हैं एग्जाम में technical communication से। सो फर्स्ट हो गया आपका क्लैरिटी। तो क्लैरिटी आप लोग समझ ही रहे होंगे कि क्या होता है। क्लैरिटी आपका होता है एकदम क्लियर, मतलब कि कोई भी आप वर्ड्स या सेंटेंस लिख रहे हो तो एकदम स्पष्ट रूप से होना चाहिए। तो आइए जानते हैं, सेंस इज़ क्लियर तो सेंटेंस इज़ क्लियर. सो अगर आपका सेंस क्लियर होगा तो सेंटेंस भी क्लियर होगा, और सेंटेंस क्लियर होगा तो आपको अच्छे नंबर में मिलेंगे। Okay, it begins with the conception of ideas. So अगर आप मान लीजिए कोई क्वेश्चन अटैम्प्ट कर रहे हैं AKTU के एग्जाम में समझ लीजिए, सो आप जाहिर सी बात है उसमें डायग्राम बनाएंगे, सिंपल सिंपल पॉइंट लिखेंगे लाइन बाय लाइन। सो इससे वो कॉपी इफ़ेक्टिव लगेगा थोड़ा एग्जामिनर को, और वो डायरेक्ट ऐसे ही नंबर दे देगा। आपके पास डायग्राम और अच्छी अगर आपने क्लियर लिखा है, स्पष्ट लिखा है, और अगर उसमें कॉमा करेक्ट है, मिस्टेक्स कोई नहीं है, ग्रामेटिकल मिस्टेक्स नहीं है, तो ये आपकी क्लैरिटी हो गया। Okay, correct words, correct है ग्रामर। ओके, फिर होता है आपका consistency. It should keep one pattern. So आपको एक पैटर्न में स्पष्ट रूप से लिखना है, कंसिस्टेंसी बनाए रखनी है। जैसे कि आप एग्ज़ाम के टाइम में जब तैयारी करते हैं सो एक कंसिस्टेंसी बनाए रखते हैं ताकि रूल रेगुलेशन के अंतर्गत आप एग्ज़ाम की तैयारी करें, आप लोग टाइम टेबल बनाते हैं। ओके, सो ये हो गया consistency. Paragraph follow one style. जो भी आप पैराग्राफ लिखते हैं वो एक स्टाइल को फॉलो करने चाहिए। अब ये नहीं कि अलग अलग फॉर्मेट अलग अलग स्टाइल में आप लोग लिख रहे हैं। ओके, Easy and correct word use. So आप में, आपको उसमें ईजली और जो करेक्ट वर्ड है जिसकी कुछ मीनिंग होते हैं वो सब यूज करना है। ऐसा नहीं कि आप कुछ भी वर्ड उठा के डाल दें तो इससे आपका मिस्टेक हो जाएगा। Okay, grammar, pronouns and verb is correct. So उसमें आपकी कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, प्रोनाउंस सही होना चाहिए और वर्ब जो होते हैं वो भी करेक्ट होने चाहिए। ओके, उसके बाद आपका लास्ट क्वेश्चन आता है पैराग्राफ राइटिंग। तो ये देखते हैं क्या होता है पैराग्राफ क्या होता है। जैसे कि मान लीजिए आप किसी भी वर्ड्स को ग्रुप में लिखते हैं और ग्रुप में ग्रुप जो वर्ड से मिलकर सेंटेंस बनता है, सो जो सेंटेंस ग्रुप में होते हैं वो होते हैं आपके पैराग्राफ। ओके, सो मान लीजिए आप बहुत सारे सेंटेंस लिखे हैं और वो सारे ग्रुप में हैं तो आपका एक पैराग्राफ होता है। That express some idea. So paragraph हम क्यों लिखते हैं? ताकि हम उससे किसी आइडिया को या फिर किसी टॉपिक से रिलेटेड किसी भी क्वेरी को हम एक्सप्रेस कर सकें। Group of related sentence that common single idea. So जो बहुत सारे सेंटेंस का ग्रुप होता है जिसकी वजह से कोई सिंगल आइडिया उससे उत्पन्न होता है या फिर कोई उद्देश्य उससे फॉर्म होता है, सो ये आपका पैराग्राफ राइटिंग में आता है। इट मे एक्सप्रेस ओपिनियन, जिसकी वजह से आप किसी राय को एक्सप्रेस करते हैं, ओपिनियन को एक्सप्रेस करना। Paragraph consist two to eight words. So एक पैराग्राफ में कम से कम दो से आठ वर्ड्स होने चाहिए जिससे मिलके पैराग्राफ बनता है। सो अगर आपका, और ये भी जान लीजिए शॉर्टर पैराग्राफ, सो अगर आपका पैराग्राफ शॉर्ट है, छोटा है, तो वो किसी पर्टिकुलर पॉइंट या फिर किसी पर्टिकुलर मैटर को दर्शाता है, ये आपका शॉर्टर पैराग्राफ हो गया। और लॉन्गर पैराग्राफ होता है जैसे कि आप टेक्निकल राइटिंग, ओके, सो ये टेक्निकल राइटिंग में होता है। सो आई होप कि आपको video पसंद आई होगी गाइज। सो अभी हम कुछ ही दिनों में इसके UNIT-2 भी लाएंगे technical communication ke quantum से। ओके, सो आई होप अगर आपको video पसंद आई हो सो Like करें, कमेंट करें, शेयर करें और अपने दोस्त को, दोस्तों को भी शेयर करें जिसकी इसे ज़रूरत हो। ओके, और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.